आज मैंने बनाई है फ्रेंड्स बैगन की बहुत ही मज़ेदार सी एक सब्ज़ी जो बहुत ही डिफरेंट स्टाइल में बनती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु, SWAAD चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आइए देखते हैं ये लाजवाब और टेस्टी सी सब्ज़ी मैंने कैसे बनाई है। ये लिए मैंने बैगन जिन्हें मैंने बहुत अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। यहाँ पर मैंने लंबे बैगन का यूज़ किया है, आप चाहें तो छोटे वाले गोल बैगन भी ले सकते हैं। ये लिए मैंने तीन आलू जिनको मैंने छील के ऐसे लंबा लंबा कट कर लिया है। आइए अब सबसे पहले हम बैगन को कट कर लेते हैं। ये बैगन के ऊपर की जो डंडी है इसे हम अच्छी तरह से साफ कर लेंगे और बैगन को कट कर लेंगे। बैगन को फ्रेंड्स हमने बड़े बड़े टुकड़ों में ही कट करना है, इस तरह के लंबे लंबे पीस आप करिए इसे। ये बहुत ही अलग टाइप की सब्जी बनती है। होता है क्या है फ्रेंड्स कि हम एक ही सब्जी को एक ही तरह से खा खा के बोर हो जाते हैं और घर में कोई खाना पसंद नहीं करता। अगर हम एक ही सब्जी को अलग अलग तरीके से बनाएंगे ना तो घर में सभी खुश होते हैं और खाने में भी टेस्टी लगती है। मैंने सभी बैगन कट कर लिए हैं और इनके ऊपर की डंडी को भी काट के मैंने अलग कर दिया है। अब मैं एक बर्तन में मैंने डाले हैं बैगन, उस पर डाला है मैंने हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टी स्पून डाला है मैंने पिसी हुई लाल मिर्च और एक टीस्पून डाला है मैंने पिसा हुआ धनिया पाउडर। ये लिया है मैंने अदरक और लहसुन का कुटा हुआ पेस्ट, ये करीब एक टेबल स्पून भर के है बड़ा वाला। आप चाहें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। ये लिया है मैंने बेसन दो टेबल स्पून भर के, जिसे मैंने तवे पे हल्का सा रोस्ट कर लिया है। हल्का सा आप इसे रोस्ट करिएगा कि बस इसमें बेसन की खुशबू आने लगे भुनने की। ये मैंने लिया एक बड़ा प्याज जिसको मैंने ऐसे लंबा लंबा कट कर दिया है, इसको भी मैं बैगन में मिक्स कर दूंगी। नमक डालूंगी मैं इसमें स्वाद अनुसार, करीब मैंने एक टीस्पून नमक डाला है इसमें। और ये ली है मैंने इसमें कसूरी मेथी, जिसकी वजह से बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है। इसको भी मैंने तवे पे हल्का सा रोस्ट कर लिया था और फिर डाला है हाथ से रगड़ के। ये है फ्रेंड्स मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का ऑयल, एक बड़ा टेबल स्पून भर के, जिसको मैंने गैस पे बहुत अच्छी तरह से गर्म कर लिया था, फिर इसमें मिक्स किया है। अब इसको अच्छी तरह से इन सभी चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे और 10 मिनट के लिए इसे हम ढक के रख देंगे। ये सब्ज़ी एकदम अलग स्टाइल की बनती है लेकिन खाने में बहुत टेस्टी होती है। अब गैस पे रखी है मैंने एक कढ़ाई जिसमें मैंने डाला है सरसों का तेल। आप जो ऑयल खाते हैं उसका यूज़ कर सकते हैं। और उसमें डालेंगे हम अपने ये लंबे कटे हुए आलू। इनको हम मीडियम आंच पे बहुत अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा मैं डालूंगी इसमें नमक ताकि हमारे आलू में भी नमक चला जाए और आलू हमारे अंदर से फीके हुए ना लगे। इन्हें उलट पुलट करते हुए आप इन्हें तब तक फ्राई कर लीजिए जब तक ये हल्के हल्के से पिंक ना हो जाए। आप इस तरह से आलू फ्राई करके डालिए सब्जी में, बहुत टेस्टी लगते हैं ये। आज को फ्रेंड्स आप मीडियम रखिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स आलू भी हमारे फ्राई हो गए हैं। अब इन्हें हम निकाल लेते हैं बाहर। सभी आलूओं को मैं कढ़ाई में से बाहर निकाल लूंगी और जो तेल कढ़ाई में बचेगा हम उसी में अपनी सब्जी बनाएंगे। अब जो कढ़ाई में हमारा तेल बचा हुआ है फ्रेंड्स उसमें मैं डालूंगी एक टीस्पून भर के जीरा। जब जीरा हमारा अच्छी तरह से तड़क जाएगा तो मैंने यहाँ पर लिए चार लहसुन की कलियाँ, जिनको मैंने ऐसे लंबा लंबा कट कर लिया है। वो डालूँगी मैं इसमें। जब ये हल्की सी भुन जाएँगी तब मैंने इसमें डाला है एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ। उसको भी हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे तब तक जब तक कि हमारा प्याज हल्का सा ब्राउन ना हो जाए। और हाँ फ्रेंड्स, जो भी मेरे चैनल पर नया है वो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री होता है और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक ज़रूर करें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब मैंने डाला है इसमें हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून डाली है मैंने इसमें पिसी हुई लाल मिर्च और ये डाला है मैंने इसमें दो मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर लिए थे जिनको मैंने बारीक बारीक कट कर लिया था, उनको भी इसमें डाल दिया है। और थोड़ा सा मैंने डाला है नमक। नमक फ्रेंड ध्यान से डालिएगा क्योंकि आपको पता है कि नमक हमने बैंगनों में भी डाला था। जब टमाटर हमारे हल्के से सॉफ्ट हो जाएँगे ना, तब हम उस टाइम पर मिलाएँगे अपने ये बैगन, जिनको रखे हुए करीब दस मिनट हो चुके हैं और इनको अच्छी तरह से मिक्स करके कम से कम पाँच से सात मिनट तक मीडियम आंच पर हम इनको फ्राई कर लेंगे। आप देखिएगा कि फ्राई करते करते इनका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। ये बहुत ही यम बनती है सब्जी फ्रेंड और एकदम अलग स्टाइल की सब्जी है। आप इसे एक बार मेरे कहने पे ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत टेस्टी लगती है। ये देखिए पाँच से सात मिनट तक करीब टोटल मैंने इसे सात मिनट तक भूना है। आपको दिख रहा होगा बैगन का कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है। अब इस टाइम पर मैं इसमें डालूंगी अपने फ्राई किए हुए आलू और मैंने दो हरी मिर्च को ऐसे स्लिट करके इसमें डाल दिया है। मीडियम आंच पे आप इसको फ्राई कीजिएगा। अब आंच को मैंने धीमा कर दिया है। अब आप इसमें डालिए पानी। मैंने करीब हाफ बाउल भर के पानी डाला है। जिस बर्तन में आपने बैंगनों को रखा था ना मसाला लगा के, उसी बर्तन में आप पानी डाल के इसमें डाल दीजिए ताकि जो मसाला लगा हुआ है आपके बर्तन में वो भी इसमें चला जाए। अब इसे ढक के हम तब तक पकाएंगे जब तक कि हमारे आलू और बैंगन अच्छी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। बीच बीच में फ्रेंड्स आप इसे चलाते जरूर रहिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, वाओ, देखिए अभी से ही देखने में ये इतनी यम लग रही है ना। अभी जब ये बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगी ना तब आप देखिएगा बहुत टेस्टी बनती है फ्रेंड्स ये। अब इसमें मैं डालूंगी हाफ टी स्पून भर के पिसा हुआ गरम मसाला। अब हमारी सब्जी बन के बिल्कुल रेडी हो गई है। आप इसे सर्व कर सकते हैं। ये देखने में ही इतनी टेस्टी लग रही है, बिल्कुल लगी लिपटी सी, बहुत ही यम वाली सब्जी और इसका फ्लेवर भी एकदम डिफरेंट आता है। आप इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल सकते हैं। हरा धनिया तो मेरा फेवरेट है, लेकिन आज मेरे पास हरा धनिया नहीं है तो मैं इसमें हरा धनिया नहीं डाल रही हूँ। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप इसमें ज़रूर डालें। बन के बिल्कुल रेडी है हमारी बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल की लाजवाब सी बैगन आलू की सब्जी। आइए इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये देखिए कितनी टेस्टी लग रही है ये, बिल्कुल लगी लिपटी सी रस में सी सी, बहुत ही यम बनती है फ्रेंड्स। आप मेरे कहने पे इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। आप इसको रोटी के साथ, चावलों के साथ या परोठों के साथ, पूरी के साथ, किसी के साथ भी खाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। मैंने यहाँ पर बनाया है लच्छा पराठा। आप इसे परोठों के साथ खाइए फ्रेंड्स तो ये बहुत यम लगती है। हमारे घर में तो इसे सभी लोग परोठों के साथ खाते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है फ्रेंड्स तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और लाइक का बटन तो फ्रेंड ज़रूर बनता है तो लाइक आप ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। जल्दी मिलती हूँ मैं आपसे एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.